पर एक बड़ी ख़बर आ रही है संबल जिले की गुन्ना और तैसील से जहाँ पर 50 लीटर से अधिक कच्ची शराब में साग में एक व्यत्ती को गिरफ्टार किया गया है इसके साथ साथ यहाँ पर शराब बनाने के उप्तरण भी पुलिस ने परामत किये हैं बताते चलें कि लंबे समय से इस छेतर में कच्ची शराब बनाने का कारोबार चला रहा है और आज जो यह पुलिस को सबनता हासिल हुई है 50 लीटर से ज्यादा कच्ची शराब पकड़ी है और एक आरोपी को गिर्फ्तार किया गया है बता कर रहा है गुन्नोल खोद वाली इलाके के रगुपुर पोक्चा के जंगलों में ये व्यक्ति पकड़ा गया है जो 50 लीडर से अधिक कच्ची शराब के साथ में पुलिस ने दवोचा है और एक व्यक्ति भागने में काम्याब रहा है जिसकी कलास में पुलिस अलग-अलग स्थानों प लेकिन इसके बावजूद भी ये धंदा रुपने का नाम नहीं ले रहा है और बड़ी खबर ये इसी के साथ संबल जिले के गुन्नो और इलाके से हैं यहां पर कच्ची शराब के साथ में एक ज़क्ति पकड़ा गया है और एक ज़क्ति भागने में काम्याब रहा है तो पुलिस को भी इस मामले में सतरक रहना होगा जो कि कच्ची शराब एक जहर से भी ज्यादार खदरनाग होती है इन लोगों को ये पता नहीं होता कि कितने टेंपरेचर और कितनी डिगरी पर ये शराब कहुंच गई है और पीने के बाद में तमाम लोगों की पूरे प्रद